ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
कोई देश के मुसलमानों को न डिटेंशन सेंटर में भेजा जा रहा है, न हिंदुस्तान में कोई डिटेंशन सेंटर है। भाइयों बहनों, ये सफेद झूठ है, ये बद इरादे वाला खेल है, ये नापाक खेल है।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आपका खैर मकदम है। शुरुआत वसीम बरेलवी के शेर से करते हैं कि झूठ के आगे पीछे दरिया चलते हैं, सच बोलो तो मारा जाएगा। लेकिन ऐसा लग रहा है कि सच का ही बोलबाला होता नजर आएगा। पूरा मुल्क तशद्दुद के शोलों में जल रहा है। सभी धर्म भाषा के लोग इसी अहतेजाज़ी तहरीक में जुड़ते जा रहे हैं। वहीं दूसरी ओर मोदी और अमित शाह परेशान नजर आ रहे हैं। जब अवाम को सफाई देने का अभियान इन दोनों ने छेड़ रखा है, मनमानी हुकूमत से अवाम में मुखालिफत तेज़ रफ्तार से बढ़ती देख इन्होंने सफ़ेद झूठ बोलने पर ये दोनों उतर आए और हमेशा की तरह देश की जनता को गुमराह करने में लगे हुए हैं। दिल्ली के रामलीला मैदान में शनिचर को वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने दावा किया कि भारत में कोई डिटेंशन सेंटर नहीं है। उन्होंने इसे अफवाह बताया। पीएम मोदी ने कहा, सिर्फ कांग्रेस और अर्बन नक्सलियों द्वारा उड़ाई गई डिटेंशन सेंटर वाली अफवाहें सरासर झूठ हैं, बद इरादे वाले हैं, देश को तबाह करने के नापाक इरादों से भरे पड़े हैं। ये झूठ है, ये झूठ है, झूठ है। उन्होंने कहा, जो हिंदुस्तान की मिट्टी के मुसलमान हैं, जिनके पुरखे माँ भारती की संतान है, भाई और बहनों, उनसे नागरिकता कानून और एनआरसी दोनों का कोई लेना देना नहीं है। देश के मुसलमानों को ना डिटेंशन सेंटर भेजा जा रहा है, ना हिंदुस्तान में कोई डिटेंशन सेंटर है। भाई और बहनों, ये सफ़ेद झूठ है, ये बद इरादे वाला खेल है, ये नापाक खेल है। मैं तो हैरान हूँ कि ये झूठ बोलने के लिए किस हद तक ये लोग जा रहे हैं, पर सच्चाई कुछ अलग है। यह दावा सरासर गलत है कि भारत में कोई डिटेंशन सेंटर नहीं है। आसाम के साथ कुछ और रियासतों में भी डिटेंशन सेंटर बनाने का हुक्म इसी मोदी हुकूमत की जानिब से दिया गया था। सिर्फ झूठ ही बोलती मरकजी हुकूमत फिर अल्फाजों की हेर फेर करना शुरू किया है। वैसे तो कर्नाटक में भी डिटेंशन सेंटर नेलमंगला में बनाए गए हैं, जिसकी रिपोर्ट पहले भी न्यूज़ चैनलों के जरिए से आई है, पर सबसे ज़्यादा डिटेंशन सेंटर आसाम में है और आज भी बरकरार है। 2008 से यहाँ डिटेंशन कैंप बनाए गए, जिसमें हज़ार लोगों की ज़िंदगी जहन्नम बन चुकी है और इनका सिर्फ जुर्म यही है कि इन्हें एनआरसी से बाहर कर दिया गया है। 2018 की एक रिपोर्ट डिटेंशन सेंटर से बाहर आए लोगों ने अपनी दास्तान बयान करते हुए कहा था, वज़ीर आज़म मोदी का झूठ किस कदर देश को धोखा देने वाला है, इससे यह साफ जाहिर होता है। और झूठ बोलने की भी तहरीक इन्हीं दो लोगों ने शुरू की है, जो फिलहाल यही दो लोग हैं जो इस देश को चला रहे हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक जिन लोगों को यहाँ रहना पड़ रहा है या जो लोग यहाँ रह चुके हैं, इनके लिए ये डिटेंशन कैंप भयानक ख्वाब है जिससे बुलाने में वे दिन रात लगे हुए हैं। इसी तरह रिपोर्टर प्रियंका दुबे ने आसाम के डिटेंशन सेंटरों की तफसीलात पेश करते हुए कहा था कि आसाम के डिटेंशन कैंपों में ना के सिर्फ बूढ़े और औरतों की ज़िंदगी जहन्नम बन चुकी है, बल्कि मासूम बच्चे भी एनआरसी का शिकार हुए हैं। इनका मुस्तकबिल एनआरसी के काले कानून के तहत कैद हो चुका है। उमूमन यह देखा जाता है कि माँ बाप डिटेंशन कैंप में बंद है तो बच्चों को बाहर सहारा देने वाला कोई नहीं रहता। ऐसे मासूम बच्चे दुनिया की ठोकरें खाते हैं और सामने से गुजरने वाले हर शख्स के पास बेबसी के साथ देखते नजर आते हैं। इनका ख्याल रखने वाला कोई नहीं होता। देश की पार्लियामेंट में भी कई बार इस जालिमाना डिटेंशन कैंपों पर सवाल उठाए गए, चर्चा भी हुई। मरकजी हुकूमत ने यह तस्लीम भी कर लिया था कि हमने रियासती हुकूमतों को डिटेंशन कैंपों के बारे में लिखा है। इसी साल 10 जुलाई को पार्लियामेंट में पूछे गए सवालात का जवाब देते हैं देते हुए आसाम के वज़ीर दाखिला नित्यानंद राय ने कहा था कि जिन गैर कानूनी शहरियों की तस्दीक नहीं हो जाती उन्हें मुल्क से बाहर नहीं किया जाएगा, तब तक उन्हें रियासत के डिटेंशन कैंपों में रखा जाएगा। अब तक कुल डिटेंशन कैंपों की सही तादाद का कोई रिकॉर्ड नहीं है। इसी तरह यह भी साफ हो गया है कि सभी भारत की रियासतों में मोदी सरकार की जानिब से फरमान जारी किया गया था। इसका मतलब यह है कि डिटेंशन कैंप, एनआरसी या फिर जो सिटीजन अमेंडमेंट बिल जो अब एक्ट बन चुका है, इस पर एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत अकलियती तबकों को निशाना बनाना, उन्हें डिटेंशन कैंप में रखना और उनकी ज़िंदगी जहन्नम बनाना, ये इनका एक मुनज़्ज़म एक साजिश थी, एक प्लान था। लिहाजा पूरे मुल्क भर में जिस कदर इसकी मुखालफत की गई, उसे देखते हुए ऐसा लग रहा है कि इन्हें अब इन बातों को झूठ का सहारा लेकर इन्हें गोलमोल बन, बनाकर लोगों को फिर से गुमराह किया गया। खैर, रियासतों में मोदी सरकार की जानिब से फरमान जारी किया गया था कि अपने रियासतों में मॉडल डिटेंशन सेंटर या होल्ड, होल्डिंग सेंटर मैनुअल बना दिया जाए। द हिंदू में इसी साल अगस्त में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक इस साल 2 जुलाई 2019 में लोकसभा में बीजेपी कायद नित्यानंद राय ने कहा था कि राज्य सरकारों को साल 2009, 12, 14 और 2018 में अपने प्रदेशों में डिटेंशन सेंटर बनाने के लिए कहा था। कहने का मतलब कि किस तरह देश में भड़की आग के मद्देनजर झूठ बोलकर कैसे गुमराह करने का हुनर मोदी शाह ने हासिल किया है। 2 जुलाई 2019 को लोकसभा में पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए वजीर जी कृष्ण रेड्डी ने कहा था कि होम मिनिस्ट्री ने एक मॉडल डिटेंशन सेंटर या होल्डिंग सेंटर मैनुअल बनाया है, जिसे 9 जनवरी 2019 को सभी राज्य मतलब इसी साल जनवरी में सभी राज्य सरकारों को और मरकज़ी हुकूमत के जो केंद्र शासित प्रदेशों को दिया गया है। जवाब में उन्होंने कहा था कि इस मैनुअल के अनुसार डिटेंशन सेंटर में दी जाने वाली बुनियादी ज़रूरतों के बारे में भी बताया गया है। यानी मोदी के ही वज़ीर में, वज़ीरों ने तमाम जवाब दिए थे। जी कृष्णा रेड्डी ने डिटेंशन सेंटर बनाए जाने की तस्दीक की थी। उन्होंने यह भी कहा था कि सेंटर फॉरेनर्स एक्ट 1946 की धारा तीन दो ई के तहत उन लोगों को रखने के लिए बनाए गए जिनके पास शहरियाती के कागजात नहीं हैं और भारतीय होने की कोई दलील नहीं, यानी कि इस मुल्क के वो शहरी हैं, इसकी कोई भी कागजात उनके पास, लिहाजा इनके पास नहीं है। तो इन तमाम मामलात को अगर कल के वज़ीर आज़म नरेंद्र दामोदर दास मोदी के बयान के पस मंज़र में देखा जाए तो क्या कहा जाएगा? क्या यह किसी देश के शख्स अव्वल की सिफत हो सकती है कि अवाम को झूठ के ज़रिए गुमराह करे? आज़ाद मैदान में मुखातिब होकर कहा कि डिटेंशन सेंटर की खबर गलत है, अफवाह है, और तीन बार कहा कि झूठ है, झूठ है, झूठ है। यह इस देश की अवाम ही फैसला करेगी कि सच्चा कौन है और झूठा कौन है। झूठ को कितने ही खूबसूरत अंदाज में या तो खूबसूरत लिबादे में लपेट कर पेश करने की कोशिश की जाए, वह बेनकाब होकर ही रहेगा। आज झारखंड के नतीजों ने एक बार फिर से झूठ बोलने वाले और नफरत की राजनीति करने वालों को एक तमाचा दिया, पैगाम दिया है कि बेरोजगारी, महंगाई, रोटी, कपड़ा और मकान ही हमारे असल मसले हैं। धर्म, मजहब, मंदिर, मस्जिद, हिंदू, मुस्लिम, पाकिस्तान के लिए यहाँ पर कोई जगह नहीं है। इख्तदार के नशे में मनमानी फैसले लेना तकब्बुरी का मुजाहरा ही कहा जा सकता है। पिछले एक साल में पांच रियासतों की हुकूमत से अवाम का बेदखल करना इसी की तरफ इशारा करता है। जैसे कि बशीर बद्र का शेर शेर के ज़रिए यही कहते हैं कि शोहरत की बुलंदी भी पल भर का तमाशा है, जिस डाली पे तुम बैठे वो कभी भी टूट सकती है। ज़रूरत है मरकज़ी हुकूमत अपना जायज़ा ले और हिकमत अमली को तय करे, वरना कांग्रेस मुक्त भारत की जगह और कांग्रेस मुक्त भारत का ख्वाब देखते देखते कहीं भाजपा मुक्त ही भारत ना हो जाए। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।